क्या कभी आपने सोचा है कि आप अपनी पत्नी के साथ एक प्यारा सा हनीमून प्लान करें, उस हनीमून पर जाए और आधी रात को आपकी पत्नी किसी और की हो जाए? क्या आप ये सोच सकते हैं कि हनीमून पर पत्नी को किसी और की याद आएगी और वह आधी रात को आपको बिस्तर पर छोड़ किसी और की हो जाएगी? अगर नहीं सोच सकते तो आज आप सोच पाएंगे, क्योंकि ऐसा अजीबोगरीब मामला सामने आया है जहां पति पत्नी एक प्यारा सा हनीमून ट्रिप प्लान करते हैं। दोनों उत्तराखंड की वादियों में प्यार मोहब्बत की बातें करते हैं, एक दूसरे का हाथ थाम पूरे दिन घूमते हैं और जब बात रात की आती है तो पत्नी पति को बिस्तर पर छोड़ किसी और संग फरार हो जाती है। पूरी रात वह आदमी अपनी पत्नी का इंतजार करता रहा, लेकिन वह किसी और संग हनीमून मनाती रही। तो मामला ऐसा है कि पत्नी गई तो थी पति के साथ हनीमून पर, लेकिन पूरी रात वह किसी और संग हनीमून मनाई और अपने पति को बेसहारा बेचारा बना चुकी है। बताते हैं आपको क्या है यह पूरा मामला। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। शादियों से जुड़े हुए इतने सारे मामले देखने और सुनने को मिल रहे हैं जिससे अब सब कुछ आम सी बात हो गई है। दरअसल एक ऐसा खबर सामने आया है जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। एक पति और पत्नी हनीमून मनाने के लिए उत्तराखंड जाते हैं। दोनों की शादी हंसी खुशी सारे परिवार वालों के रजामंदी से हुई होती है। दोनों पति और पत्नी सात जन्म एक साथ जीने मरने की कस्में खाते हैं। शादी के बाद दोनों काफी खुश भी होते हैं, लेकिन हनीमून पर नई नवेली दुल्हनिया के तेवर कुछ और ही देखने को मिलते हैं, जिसके बाद वो लड़का थाने में जाकर केस दर्ज करवा देता है कि मेरी पत्नी मुझे छोड़कर भाग गई है, मुझे इंसाफ चाहिए। कुछ दिन पहले ही दोनों की हंसी खुशी शादी हुई थी। अब वहीं लड़के का कहना है कि शादी के नाम पर मेरे साथ धोखा हुआ है। जब हनीमून मनाने के लिए उत्तराखंड गए तो वहां जगह-जगह घूमे और खूब मस्ती भी किए। वहीं ऋषिकेश में एक होटल में ठहरे। उसी रात मेरी पत्नी मुझे छोड़कर अपने बॉयफ्रेंड के साथ भाग गई। उधर जब लड़के ने छानबीन किया तो पता चला कि पत्नी का पहले से ही प्रेम विवाह हो रखा है। वो किसी और से प्यार करती थी, जिसके चलते वह रात में नशा का पदार्थ खिलाकर सारे गहने जेवरात लेकर उसके साथ भाग गई है। आपको बता दूं कि दोनों की शादी बड़े ही धूमधाम से हुई थी। अब इधर लड़के ने पुलिस को शिकायत दर्ज करवाते हुए बताया कि मेरी पत्नी ने मुझे कोई नशीली पदार्थ खिला दी थी, जिसकी वजह से मैं बेहोश हो गया और वह इसी बात का फायदा उठाकर रात में ही होटल से भाग गई। और जब मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि मेरे रूम में से सब कुछ गायब है। मेरी पत्नी का कपड़ा, गहने जेवरात सब कुछ गायब है। होटल के स्टाफ से भी पूछताछ किया गया तो उन लोगों ने बताया कि आपकी पत्नी को हम अकेले जाते हुए देखे हैं। उधर लड़के ने भी जब सीसीटीवी फुटेज को खंगाला तो उसमें भी लड़की अकेले ही बहुत सारे बैग लेकर उस होटल से जाते हुए दिखी, लेकिन उसके बाद से लड़की के बारे में कहीं से कोई सुराग नहीं मिला है।
ये सब होने के बाद उधर लड़के और लड़की के परिवार वालों को भी सब कुछ पता चल गया, जिसके बाद लड़के के परिवार वाले लड़की के परिवार वालों से पूछताछ करते हैं तो लड़की के परिवार वाले इस बात को टालने की कोशिश करते हैं। काफ़ी कुछ बोलने और पूछने के बाद लड़की के घर वालों ने बताया कि लड़की पहले से ही लव मैरिज कर ली है, लेकिन हम लोग उस शादी को नहीं माने थे, इसीलिए वह दोबारा हमारे खुशी के लिए तुमसे शादी की है। उधर ये सब सुनते ही लड़का सब कुछ समझ गया और जाकर सिविल लाइन थाने में शिकायत दर्ज करवा दिया। इसके बाद पुलिस ने भी मामले को दर्ज कर लिया। उधर पुलिस भी मामले की छानबीन में जुट गई है और उस लड़की का भी पता लगाया जा रहा है। अब इस पूरे मामले को लेकर आपका क्या कुछ कहना है कमेंट बॉक्स में बताएं। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें जनता जंक्शन। वीडियो को लाइक शेयर करें। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो करें और अगर यही वीडियो हमारे YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।